मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने आज विधानसभा में वर्ष 2022-23 के लिए इक्यावन हजार तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए का बजट पेश किया। चुनावी वर्ष में अपने कार्यकाल का पांचवां बजट पेश करते हुए उन्होंने बजट में हर वर्ग को राहत देने की कोशिश की है। इसके अलावा शिक्षा, स्वास्थ्य व ऊर्जा के क्षेत्र में कई घोषणाएँ की गई हैं। मुख्यमंत्री ने केंद्र व प्रदेश सरकार की कल्याणकारी योजनाओं के जिक्र के साथ बजट भाषण की शुरुआत की और कहा कि सरकार ने कोरोना काल में आजीविका को बनाए रखा। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने अपने बजट भाषण में दिहाड़ी में 350 रुपए की वृद्धि की घोषणा की, जिसके तहत अब दिहाड़ीदारों को न्यूनतम 350 रुपए प्रतिदिन दिहाड़ी मिलेगी। उन्होंने नाबार्ड से वित्त पोषित होने वाली योजनाओं की क्षेत्र सीमा प्रति विधानसभा क्षेत्र बढ़ाकर 150 करोड़ करने की घोषणा की। बजट में विधान विधायक क्षेत्र विकास निधि योजना के तहत राशि को एक करोड़ अस्सी लाख से बढ़ाकर दो करोड़ किया गया है। उज्ज्वला योजना के तहत तीन सिलेंडर मुफ्त मिलेंगे। कृषि क्षेत्र का जिक्र करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि इस क्षेत्र में 15 करोड़ की लागत से चार अनाज मंडियां प्रदेश में स्थापित होंगी और 2022-23 के अंत तक पचास हजार हेक्टेयर भूमि का प्राकृतिक खेती करने का लक्ष्य पूरा किया जाएगा। 100 गांव प्राकृतिक कृषि मानक के रूप में विकसित होंगे। बजट में शिलारू और पालमपुर में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस खोलने की घोषणा की गई है। बजट में पशुपालकों को भी राहत देने की घोषणा की गई है। इसके तहत पाँच नई काउ सेंचुरी स्थापित करने की मुख्यमंत्री ने बजट भाषण में भाषण में घोषणा की। दूध की कीमत में प्रति लीटर दो रुपए की वृद्धि की गई है। प्रति गौ सदनों पर दिए जाने वाले अनुदान को 500 से बढ़ाकर 700 रुपए की घोषणा बजट भाषण में की गई है। सामाजिक सुरक्षा पेंशन में वृद्धि की गई है। इसके तहत सत्तर साल से ऊपर के लोगों को पंद्रह सौ रुपये, जबकि इस आयु वर्ग से नीचे वाले पात्र लोगों को एक हजार रुपये पेंशन देने की घोषणा की गई है। वृद्धावस्था पेंशन की आयु सीमा साठ साल करने की घोषणा की गई है। सत्तर प्रतिशत से अधिक दिव्यांगों को एक हजार सात सौ रुपये पेंशन मिलेगी। साठ साल से अधिक आयु की महिलाएं व पैंसठ साल से ऊपर के पुरुष बिना शर्त पेंशन के पात्र होंगे। सामाजिक सुरक्षा पेंशन पाने की आय सीमा पैंतीस हजार से पचास हजार की गई है। प्रदेश में एक हजार नए आंगनवाड़ी भवनों के निर्माण पर सत्तर करोड़ रुपए खर्च होंगे, जबकि आंगनवाड़ी केंद्रों को आदर्श बनाने पर बत्तीस करोड़ की राशि का प्रावधान बजट में किया गया है। राज्य में बाल पुनर्वास योजना शुरू करने की घोषणा की गई है। ये योजना बेसहारा बच्चों के लिए होगी। बजट में पंचायती राज और शहरी निकाय के प्रतिनिधियों के मानदेय में वृद्धि की भी घोषणा की गई है। इसके तहत महापौर को पंद्रह हजार, उप महापौर को दस हजार, पार्षद को छह हजार पचास, जबकि नगर परिषद के अध्यक्ष को आठ हजार, उपाध्यक्ष को छह हजार पाँच सौ और पार्षद को तीन हजार रुपये मासिक वेतन मिलेगा। नगर पंचायत के प्रधान को छह हजार पाँच सौ, उप प्रधान को पाँच हजार, जबकि सदस्य को तीन हजार रुपये मासिक वेतन देने की घोषणा बजट भाषण में की गई है। जिला परिषद अध्यक्ष को पंद्रह हजार, उपाध्यक्ष दस हजार, व सदस्य को छह हजार रुपये मासिक वेतन दिया जाएगा, जबकि बीडीसी अध्यक्ष को नौ हजार, उपाध्यक्ष को छह हजार पाँच सौ और सदस्य को पाँच हजार पाँच सौ पचास रुपये प्रति महीना मिलेगा। पंचायत प्रधान को पाँच हजार पाँच सौ पचास, उप प्रधान को तीन हजार पाँच सौ, वार्ड सदस्य को प्रति बैठक तीन सौ रुपये देने की घोषणा मुख्यमंत्री ने अपने बजट भाषण में की। शिक्षा क्षेत्र में भी मुख्यमंत्री ने विभिन्न छात्रवृत्ति योजनाओं में दी जाने वाली घोषणाओं में वृद्धि की है। इसके तहत एक हजार पचास रुपये प्रति माह और अठारह हजार रुपये प्रति वर्ष मिलेंगे। रियल टाइम ऑनलाइन स्टडी शुरू होगी। इसके अलावा मंडी स्थित सरदार वल्लभ विश्वविद्यालय इस वर्ष अप्रैल से काम करना शुरू कर देगा। वहीं एलटी शिक्षक अब टीजीटी के नाम से जाने जाएंगे। स्वास्थ्य क्षेत्र की बात करें तो इस क्षेत्र के लिए दो हजार सात सौ बत्तीस करोड़ रुपए के प्रावधान की घोषणा की गई है। हिम केयर कार्ड के नवीनीकरण की अवधि एक साल से बढ़ाकर तीन साल करने की बजट भाषण में मुख्यमंत्री ने घोषणा की। इसके तहत अब वर्ष भर हिम कार्ड बन सकेंगे और कैदियों को भी हिम कार्ड बनाने की सुविधा मिलेगी। प्रदेश में डॉक्टरों के 500 पद भी भरे जाएंगे। बजट भाषण में बिजली उपभोक्ताओं को राहत देने की घोषणा की गई है। इसके तहत 60 यूनिट तक बिजली खर्च करने तक उपभोक्ताओं को बिल देने की जरूरत नहीं होगी। कृषि के लिए बिजली 30 पैसे प्रति यूनिट मिलेगी। एक किलोवाट का सोलर प्लांट लगाने पर अब चार के बजाय छह हजार रुपए की सब्सिडी मिलेगी। बजट भाषण में मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में वर्ष 2022 के अंत तक सत्रह लाख अट्ठाईस हजार घरों में नल लग जाएंगे। बजट में परिवहन क्षेत्र का भी ध्यान रखा गया है। इसके तहत हिमाचल पथ परिवहन निगम के बेड़े में अप्रैल तक 220 नई बसें शामिल होंगी। मुख्यमंत्री ने ड्रोन को प्रोत्साहन देने के लिए गरुड़ योजना की घोषणा भी की। इसके तहत ड्रोन चलाने के प्रशिक्षण के लिए सरकार चार प्रशिक्षण स्कूल भी खोलेगी। गृह रक्षा के जवानों को टूर अलाउंस देने की घोषणा की गई है। इसके अलावा शराब की बोतल पर सेस एक रुपया बढ़ाया गया है। ये राशि गौवंश के कल्याण के लिए जाएगी। संगीत सम्राज्ञी लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि देने के उद्देश्य से संगीत महाविद्यालय खोलने की बजट भाषण में घोषणा की गई है। इसके अलावा सरकार विभिन्न विभागों में तीस हजार पद भरेगी। बजट में प्रदेश के कर्मचारियों के मानदेय में बढ़ोतरी की गई है। इसके तहत अब आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को नौ हजार रुपये मानदेय प्रतिमाह, जबकि मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को छह हजार एक सौ, आंगनवाड़ी सहायिका व आशा वर्कर को चार हजार सात सौ प्रतिमाह मानदेय मिलेगा। बजट भाषण के अनुसार सिलाई अध्यापिकाओं को सात हजार नौ सौ पचास रुपये, मिड डे मील वर्कर को तीन हजार पाँच सौ, वाटर कैरियर को तीन हजार नौ सौ रुपये प्रति माह, जबकि जल रक्षक को चार हजार पाँच सौ, पंप ऑपरेटर को तीन हजार नौ सौ, आउटसोर्स कर्मियों को न्यूनतम वेतन दस हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह, पंचायत चौकीदार को छह हजार पाँच सौ रुपये, राजस्व चौकीदार को पाँच हजार रुपये व राजस्व नंबरदार को तीन हजार दो सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। बजट भाषण में एसएमसी अध्यापकों के मानदेय को एक हजार रुपये प्रति माह बढ़ाया गया है, जबकि IT शिक्षकों के मानदेय में एक हजार रुपये की बढ़ोतरी होगी।